तो हेलो दोस्तों सन्यास की उमर में चमकी इस भारत्य खिलाडी की किस्मत IPL 2024 ओक्षन में 20 मिनट में बन गया करोड़ पती तो दोस्तों IPL 2024 IPL का 17 सीजन मार्च के अंत में सुरू होने जा रहा है हाली में दुबई में इस सीजन के 77 खिलाडियों की सपल निल्लामी हुई इस दोरान विदेशी खिलाडियों पर जमकर पैसा बरसा सिर्फ विदेशी खिलाडी ही नहीं बलकि कुछ घरेलुईवा खिलाडियों को भी टीमों ने भारी रकम खर्च करके अपने साथ जोड़ा इसी बीच आसिस नहरा की कोचिंग वाली गुजरा टाइटन्स ने निल्लामी के दोरान एक ऐसे भारते खिलाडी पर दाउ लगाया जो रिटार्मेंट की कगार पर खड़ा है खास बात ये रही कि गुजरात ने इस खिलाडी पर करोडों रुपे दे कर अपने साथ सामिल किया आईए आपको बताते हैं कौन है ये खिलाडी दरसल यहां जिस खिलाडी की बात हो रही है वो कोई और नहीं बलकी उमेश यादव है मालूम हो कि गुजरा टाइटन्स ने इस तेजगेंदबाज को आईपेल 2024 निलामी में 5.80 करोड रुपे की कीमत पर अपने साथ सामिल किया है सन्यास की कगार पर खड़े 36 साल के तेजगेंदबाज उमेश यादव के लिए यह अब तक की सबसे बड़ी बोली है निलामी के दोरान जब तेजगेंदबाज का नाम सामने आया तो किसी को उम्मीद नहीं थी कि उन पर इतनी बड़ी बोली लगेगी ऐसा इसलिए क्योंकि पिछला सीजन बहत खराब रहा था इसके चलते केके आर ने तेजगेंदबाज को रिलीज कर दिया खराब परदर्शन के काराण उमेश यादव को टीम इंडिया से भी बाहर कर दिया गया है तेजगेंदबाज ने भारत के लिए अपना आखरी मैच 2023 वर्ल्ड टेस्ट चेंपियंशिप के फाइनल में खेला था इस दोरान उनका परदर्शन काफी निरासा जनक रहा इसके बाद टीम इंडिया से उनका पता कट गया इसके बाद टीम परवंदन ने उमेश की जगे दूसरे खिलाडियों को मौका देना सुरू कर दिया इसके अलावा सपेद गेंद फॉर्मेट में वो लंबे समय से टीम का इस्सा नहीं है उमेश यादव ने 2018 के बाद से वंडे और 2022 के बाद से T20 इंटरनेशनल में भारत का परतिनी दित्व नहीं किया है लेकिन इन चीजों के बाद गुजरात की टीम ने एक बार फिर इस गेंद बाज पर भरोसा जताया इसलिए उन्होंने आईपिल 2024 की निलामी में उमेश यादव को खरीद लिया 2010 में अपने आईपिल करियर की सुरुवात करने वाले 36 वर्षिय तेज गेंद बाज उमेश यादव ने आईपिल में कई यादगार परदर्शन किये हैं जिसमें तीन बार 44 विकेड लेने का कारनामा भी सामिल है अपनी गती और गेंद की स्विंग कराने की छमता के लिए जाने जाने वाले उमेश यादव की सबसे तेज गेंद 152.5 किलो मिटर परती घंटा थी इसके अलावा अगर आईपिल में उनके परदर्शन की बात करें तो उन्होंने अब तक खेले गए 141 मैचों में 136 विकेड लिए हैं वो टूर्नामेंट के तेरवे सबसे जादा विकेड लेने वाले गेंद बाज भी हैं तो दोस्तो यह थी आज की वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजे